Hello friends, welcome to my channel. आज मैं लेके आई हूँ कोलोकेसिया की रेसिपी, जिसे हम arbi भी बोलते हैं और टैरो रूट्स भी बोलते हैं। ये रहे इसके कुछ हेल्थ बेनिफिट्स। ये हमारे शुगर कंट्रोल में बहुत हेल्पफुल होता है। इसके अलावा ये हमारे इम्यून सिस्टम के लिए बहुत अच्छा होता है, हमारे आंखों के लिए बहुत अच्छा होता है और हमारे हार्ट के लिए भी बहुत अच्छा होता है। और इसे आप अपने वेट लॉस डाइट में ऐड कर सकते हैं। इसको बनाने के लिए पहले हमें arbi को उबालने हैं अच्छे से। तो मैंने कुकर में डाल के दो विसल लगाया है। दो विसल में ये काफ़ी अच्छे से उबल गया है। इसे ध्यान रखिए कि बहुत ज़्यादा ओवर कुक नहीं होना चाहिए। उबलने के बाद ये इसके छिलके को निकाल दें और छिलके को निकालने के बाद ये देखिए, और इसे हमें टू हाफ पीसेस में काट लेना है। काटने के बाद ये रहे तड़के के सामान। इसको मैं बना रही हूँ अजवाइन के साथ। अजवाइन हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम के लिए बहुत अच्छा होता है। अजवाइन, जीरा और खड़ी लाल मिर्च। और इसमें हम लेंगे थोड़ा सा पाउडर मिक्स। पाउडर है राइस फ्लोर का। राइस फ्लोर में थोड़ा सा नमक डालें, थोड़ी सी लाल मिर्च और इसमें हल्दी ऐड करें। लाल मिर्च की क्वांटिटी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कर सकते हैं। और इस पाउडर को मिक्स कर लें। मिक्स करके हमें इसको arbi में यूज़ करना है। ये हमें कर दिया अच्छे से मिक्स और अब हम इसे arbi पे कोट करेंगे। इस पाउडर से हमें arbi को अच्छे से कोट करना है। इसमें डालें और इस arbi को इसमें अच्छे से मिक्स करें और मिक्स करने के बाद इसे कोट होने के लिए फाइव मिनट्स के लिए रेस्ट करने दें। तो ये हो गई अच्छे से मिक्स और अब हम इसे फाइव मिनट के लिए रेस्ट पे छोड़ देंगे ताकि ये अच्छे से टेस्ट ले ले। अब हमने पैन को हीट किया है, उसमें मैंने डाला है मस्टर्ड ऑयल और उसमें डाले हैं तड़के। आप चाहें तो अपने ऑयल की क्वांटिटी थोड़ी और बढ़ा सकते हैं। मैं इसे weightlossrecipe के लिए यूज़ कर रही हूँ तो मैंने इसमें बहुत थोड़े से ऑयल डाले हैं। इतने ऑयल में भी ये काफ़ी अच्छे से बन जाते हैं और काफ़ी क्रिस्पी बनते हैं। और अब हम इसमें डालेंगे arbi. इस तड़के को बहुत ज़्यादा फ्राई ना करें क्योंकि ये अजवाइन है तो थोड़ी कड़वी लग जाएगी। अब इसमें हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। ऑयल के साथ अच्छे से कोट करना है। थोड़ी देर तक इसे अच्छे से मिक्स करें। ये देखिए, ये गर्म ऑयल के साथ अच्छे से मिक्स हो गया। और मिक्स होने के बाद हम इसे थोड़े से ढक देंगे। ढकने से क्या होगा, हीट की वजह से थोड़ा सा पानी छोड़ेगा और इसमें मॉइस्ट होगा और ये इसकी कोटिंग और भी अच्छे से मिक्स हो जाएगी। ये देखिए, अब इसका टेक्सचर आप देख सकते हैं, इसका लुक भी चेंज हो गया, इसका टेक्सचर भी चेंज हो रहे हैं धीरे धीरे, क्योंकि हमने राइस राइस फ्लोर यूज़ किया है तो वो इसको क्रिस्प बनाने में काफ़ी अच्छा हेल्पफुल है।
अब हम इसे थोड़ी देर और ढकेंगे ताकि वो अच्छे से भुन जाए और ये हमें मीडियम हीट पे ही ढकना है।
थोड़ी देर और ढकने के बाद ये देखिए मैंने इसके ढक्कन हटाए और ये और भी अच्छे से कोट होके मिक्स हो गया है और फ्राई भी हो गया और धीरे धीरे ये क्रिस्पी हो रहा है।
मीडियम टू लो हीट पे इसे करें। और अब अच्छे से मिक्स करने के बाद अब हम इसे हाई हीट पे थोड़ी देर फ्राई करेंगे।
अब हमें क्या करना है इस पॉइंट पे, इस पॉइंट पे आके हम इसका जो हीट है वो थोड़ा सा हाई करेंगे और हाई हीट पे इसे थोड़ी देर तक फ्राई करेंगे।
मैंने हीट को तेज कर दिया है, हाई पे फ्लेम कर दिया है और अब मैं इसे हाई फ्लेम पे फ्राई करूँगी और कोशिश करें कि एक पोर्शन को लेकर उसे पलटे।
अगर आपको लगे कि इसमें ऑयल कम है, मैं हेल्थ की वजह से इसमें बहुत कम ऑयल डाल रही हूँ, तो आप इसमें थोड़ा और ऑयल ऐड कर सकते हैं।
अगर आपने नोटिस किया तो मैं एक साइड का एक पोर्शन लेके उसे टर्न कर रही हूँ और थोड़ी देर तक छोड़ रही हूँ फ्राई होने के लिए।
ऑयल की जगह आप बटर या घी भी ऐड कर सकते हैं। बटर और घी इसके फ्लेवर को और एनहांस कर देगा और इसे क्रिस्पी होने में और ज़्यादा हेल्प मिलेगी।
ये देखिए फ्राई होने के बाद ये इसका लुक ये है, ये बनकर रेडी है और ये काफ़ी क्रिस्पी भी हो चुका है।
ये देखिए मैंने इसे हाई हीट पे फ्राई कर रही हूँ और फ्राई होते होते ये काफ़ी क्रिस्पी भी बन रहा है।
जब आप इसे हाइट पे फ्राई करते हैं तो इसका क्रिस्प धीरे धीरे अपने आप ही आ जाएगा और कलर भी काफ़ी ब्यूटीफुल आया है।
इसी तरीके से इसे पाँच से सात मिनट तक फ्राई करते रहें और ये हमारा बन के रेडी है।
तो इसे आप अपने sidedish में ऐड करें, इसे आप रोटी एंड राइस के साथ खा सकते हैं। ट्राई करके हमें ज़रूर बताएं कैसी लगी आपको ये रेसिपी।
आप भी ट्राई करें और हमें बताएं आपको ये रेसिपी कैसी लगी।
Thanks for watching.
Thanks for watching.